नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अतूल और हैं सैमसंग गलेक्सी M51 दोस्तों जैसे के आप जानते होगी कि इस फोन में अब एंडूइड 11 का अपडेट मिल चुका है जो 1UI 4 3.1 पे बेस्ड है और यहां पे मैं चेक करने वाला हूँ अपडेट के बाद इसकी बेटरी डेनिंग और हिटिंग टेस्ट को तो 1UI 4 2.5 अपडेट के बाद भी मैंने इसकी टेस्ट की थी एक घंटे के लिए मैंने कडिसली उसकिया था इस फोन को तब जाके एक घंटे के बाद 13 प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई थी उस टेस्ट में तो अब देखते कि 3.1 अपडेट के बाद कितनी बेटरी ड्रेन होती है एक घंटे के बाद तो यहाँ पे मैं सेम टाइप से ही जैसे मैं हर वीडियो में करता हूँ 40 मिनिट के लिए Call of Duty गेम खेलूँगा 10 मिनिट के लिए 4K वीडियो रिकोडिंग करूँगा फ्लेश के साथ और फिर 10 मिनिट के लिए 1080p फोर्मेट में यूट्यूब में वीडियो प्लेबेक करूँगा और यहाँ पे स्टाट करने से बहले मैं आपको बदर देना चाहता हूँ जो brightness है यहाँ पे full रखी गई है और जो volume level है वो भी यहाँ पे full है अब आप देख सकते हो जो battery level है वो अब यहाँ पे 88 परसंट है आप यहाँ पे देख सकते हो तो मैं यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट करूँगा quality game को और game को start करने से पहले मैं आपको यहाँ पर जो इसकी setting से वो दिखाना चाहता हूँ graphic quality मैं यहाँ पर high पर रखने वाला हूँ और frame rate जो है वो max पर रखूँगा तो high और max के साथ मैं इसे 40 नट के लिए खिलने वाला हूँ दोस्तों मैंने इस game को start कर दिया है और timer भी start कर दिया है यहाँ पर जो है कि अच्ड़िए पर रिखर पर दिया है कि अच़् इस दिया हो कि और मैं पर ला उख पर भी ज़िए चरिए जर लाषगिए हुआ ज़िएरा जाना प्रेंछने ऍससे जा कि चाहँ पर पर बदोषब आंपिए जे खिएर इस वालाओशल केता है कि एा कि गज गर तो दोस्तों यहाँ पर 40 मिट की गेमिंग कम्प्रेट हो चुकी है और बात करेंगे टेमप्रेशर की यहाँ पर मैक्सिमम है 39.7 और यहाँ पर बैटरी परसंट अगर आप देखोगे तो यह है 79 परसंट मतलब जो 88 परसंट थी पहले अब है 79 परसंट मतलब 9 परसंट की ड्रेनिंग हुई है 40 मिट की गेमिंग में तो यह करीबन पहले की तरह ही है ज्यादा बैटरी ड्रेन हुई नहीं है पहले भी 40 मिट की गेमिंग के दुरान 9 और 8 परसंट बैटरी ड्रेन हुई थी अब है भी आप पर 9 परसंट बैटरी ड्रेन हुई है अब हम कैमेरा में करेंगे 4K वीडियो रिकडिंग फ्लैश के साथ दोस्तों यहाँ पर 10 मिनिट की जो रिकडिंग है वो कम्प्लिट हो चुकी है और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे बैटरी लेवल की तो यह है 75 परसंट आप यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर हम करने वाले टेंपरेचर शेक तो यहाँ पर अगर 45 वी हो तो आप चोकी है गामत क्योंके फ्लैश के साथ 4K में वीडियो रिकडिंग करते है तो 45 और 46 कोमन होता है और बैक की बात करेंगे यहाँ पर तो 41, 44.8 मैक्सिमम यहाँ पर अल्मोस 45 है कैमेरा के अराउंड में क्योंके फ्लैश वहाँ पर जलता है तो दोस्तों अब हम 10 EDP फॉर्मेट में यूट्यूब में 10 मिट के लिए एक वीडियो प्लैबैक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे कंप्लिट हो चुका है 10 मिट का वीडियो प्लैबैक यूट्यूब में टेमरेटर की बात करेंगे तो यहाँ पे जो टिम्परेटर है फ्रंट में वो है अब 37 37 37 ओके सो मैक्सिमम है 37 जो 45 था और यहाँ पे बैक में है बैक में भी 37 दोनों में अल्मोस्ट सेम है अब बात करेंगे यहाँ पे बेटरी ड्रिंग की तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो उपर में है 73 जो हमने स्टार्ट किया था सबसे पहले 88 था और अब हुआ है 73 तो यहाँ पे मैंने जो दो टेस्टिंग की थी उसमें पहली बार एक घंटे के बाद 14 प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई थी और 2.5 अपडेट के बाद 13 प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई थी और अभी यहाँ पे 15 प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई है क्योंकि 88 से स्टार्ट किया था हमने और 73 परसंट मतलब 15 प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई है एक घंटे के दोरान तो दोस्तो टेस्टिंग से हमें यह पता चलाए कि जो बेटरी प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई है तो यह मुझे लगता है कि थोड़ा बेटरी प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई है तो यह मुझे लगता है कि थोड़ा बेटरी प्रतिशत बेटरी ड्रेन हुई है तो यह झाल झाल